हेलो गाइस वेलकम तू माइ यूटूब चैनल फिटनेस सीरीज और हमारे पास जो कुछ क्वैरी आई है पहली वीडियो के बाद वह जादा तर बाइसर्प मसल के उपर ही आई है कि सर थोड़ा बाइसर्प के बार में बदाई है किस तरीके से हम बाइसर्प को ग्रो कर सकते ह है किस तरीके से एफेक्टिव में उसको हिट किया जा सकता है तो जो आज की वीडियो है वह पूरी की पूरी बाइसर्प मसल के उपर ही होने वाली है तो इसको लास तक जरूर देखें ताकि आपको भी कुछ टिप्स और ट्रिक्स पता चल जाए जिससे कि आप अपने केंदेख सन्र वाड़ी है वो साइंस पर वर्क करती है meal happiness is totally Blazgy से तोल यह तो जो हमारी बाइसर्फ मसल है वो हमारी श्रॉ्डर मसल से स्टार्ट होОइँ और और कनेक्टेड होतीए31 बेसिक मसल होती है पहली होती है हमारी लॉंग हैr फर्स्ट वन इस लॉंग है और इस श दोनों मिलके ऐसा सिंगल मसल की तरह वक करती हैं तो अगर आप चाहते हैं कि आपकी बाइसेb की ग्रोथ अच्छी हो तो आपको लॉंग हैड और शॉर्ट हैड दोनों को ही प्रॉपरली ट्रेंड करना पड़ेगा। अब जैसे कि मैं देखता हूं लगे हूं मैं बाइसेb को तो एक तरीका होता है, एक systematic way होता है, जिस तरीके से आप अपने गोल को अचीव कर सकते हैं, तो उसी systematic way में आपको दीरे-दीरे proceed करना है, ठीक है, अब आज मैं आपको कुछ basic exercise बताऊंगा, long head and short head के बाद, जिससे कि आपकी long head and short head अच्छी तरीके से hit होगी, तो पहले बाद कर लेते हैं, long head muscle के, पहले हम बोलेंगे, long head muscle के उपर, कि कौन कौन सी exercise basic होती है, पहली exercise, जो long head को बहुत अच्छी तरीके से hit करती है, very common exercise है, narrow grip barbell curve, first exercise is, narrow grip barbell curve, and second one for long head, inclined dumbbell curve, and third one, ease head, drag curve, and fourth one, barbell hammer curls, ये चार exercise, तो हो गई आपकी long head की, अब short head में, जो basically commonly used exercise होती है, जिससे कि आप अपने short head को अच्छे तरीके से गरो कर सकते हैं, the first one is spider curl, and second, concentration curl, third, pritcher curl, and the fourth one is barbell wide grip curl, तो आज मैं आपको ये आठो exercise perform करके बता हूँगा, इसमें mistakes, जो कि beginners करते हैं, और किस तरीके से आपको movement रखना है, किस तरीके से आपका throughout the exercise movement रहेगा, muscle पे pressure रहेगा, किस तरीके से, ताकि आप एक अच्छे muscle को proceed कर पाएं, तो आईए लाइस, पहले हम create करते हैं, long head को, पहले हम hit करेंगे long head को, ठीक है, अब long head में मैंने कौन कौन से एक से बोलेगी, पहली बोलेगी मैंने narrow grip barbell curl, okay, तो सबसे वहले मैं हमको perform करके रिखा देता हूँ, कि narrow grip barbell curl के इस तरीके से करते हैं, और उसमें क्या commonly mistakes होती है, तो narrow grip barbell curl करनें, जैसे ही आप देखनें लगा हुआ है, narrow grip barbell curl करनें, पहली चीज़ तो, जो आपकी hand की position होगी, जो आपकी gripping होगी, वो shoulder की length के अंदर होगी, थोड़ी सी invert होगी, ठीक है, थोड़ी सी ऐसे invert रहेगी, जिससे की आपकी long head, अच्छे तरीके से hit हो, ठीक है जैसे की मेरे आप देख रहे हैं, मेरी shoulder की length ही वाली होगी, ठीक है, अब narrow grip के लिए क्या करूँगा, इसको थोड़ा सा अंदर, थोड़ी सी अंदर gripping रहेगी, ताकि आपकी bacer muscle अच्छी तरीके से hit हो, तो same boy करना है, अब धीरे धीरे इसको उठाना है, mind muscle connection को ध्यान में यहाँ पर लाके थोड़ा सा hold, थोड़ा से यहाँ पर hold देना है, ताकि muscle पर थोड़ा pressure बड़े, और इसको धीरे धीरे नीचे ले जा, ठीक है, and repeatedly, धीरे धीरे इसको उपर, यहाँ पर hold, और धीरे धीरे इसको नीचे ले जा, ठीक है, यह तो हो गई आपकी narrow grip barbell का, यह ब long hit के लिए इसको ले जाएंगे, बहुत ज्यादा effective exercise है, बहुत अच्छे दरीगे से आपका long hit हीट होगा, तो इसमें पहली चीज का ध्यान रखना है, मैं दवारा repeat कर देता हूँ, पहली चीज का ध्यान रखना है, जो आपके shoulder length होगी, जो आपकी shoulder, जो आपकी gripping होगी, व and इसको release करना है दिए दिए, यह आपके long hit को hit करेगी बहुत ही अच्छे में, तो first exercise हमारी होगी narrow grip barbell का and second exercise हमारी inclined dumbbell का, जो कि आप commonly use करते हैं, जिबो में, मैं आपको आपको इसकी correct position बता देता हूँ, इस तरीके से आप इस exercise के अच्छे biceps को ब्रो करते हैं, तो सबसे पह इस तरीके से आपको late night climb दे, और पहली शिच का दिया हम रखें जो मैंने commonly mistake देखें, इसमें, सर को उठा के नहीं रखना है, वो बिल्कुल नीशे रखना है, और जो आपके hand है, वो पीछे की side रहें, इससे pressure कहां से लगाना है, forearm muscle से, सिर्फ आपकी forearm muscle move होगी, यहाँ पे ले जाके hold and दीरे दीरे इसको नीचे लाना है, आप both hand दी उसकते हो, single hand दी उसकते हो, alternate दीरे दीरे इसको नीचे लेके जाना है, ठीक है, यह नहीं करना, इस तरीके से बिलकुल perform होगी करना है, ठीक है, bicep muscle को आपको बिलकुल हाँ पे stick कर देना है, bicep muscle आपकी हिलेगी सिर्फ आपको four muscle से move करना है दीरे दीरे ताकि आपकी long head जो long head muscle है वाइसे की वो अच्छी तरिके से hit होगी कि यहां पर hold कुछ second hold and दीरे दीरे इसको release कर देना है और यहां पर भी कुछ second hold और दीरे दीरे इसको release कर देना है तो हमारी दो exercise हो चुकी है long head muscle की जो भी पहली थी हमारी narrow grip बाबर कर एंड secondly हमारी थी inclined tumble grip अब हम अपनी तीसरी exercise पर बढ़ते हैं जो हमारी तीसरी exercise थी EZ drag curl यह भी guys यह exercise ही बहुत ही अच्छी exercise है अगर आप इसको effective way में perform करेंगे तो जो आपकी gripping होगी वो shoulder length पे होगी end जो आपका bicep होगा उसको slightly पीछे ले रहाना है यहाँ पे hold slightly पीछे और हलका से bend होके chest portion out and इसको इहाँ पे hold करना है and release hold release guys यह भी बहुत अच्छी exercise है long head के लिए इससे आप long head अच्छे तरीके से train कर सकते हैं hold release hold करना है and release and release मैं दोबारे से बता देता हूं ease head curl को इस तरीके से पकड़ना है जो आपकी gripping होगी वो shoulder से बाहर नहीं जानी चाहिए बिलकुल भी slightly पीछे move करना है और इसको hold and release ताकि long head पे पूरा pressure रही है hold hold रखना है और release तो long head के लिए हमने कौन कौन सी exercise perform की पहली तो हमने perform की है narrow grip barbell curl दूसरी हमने perform करी incline dumbbell curl and third one is EZ drag curl और हमारी चौथी exercise जो है वो है dumbbell hammer curl अब गाई इस exercise को आप दो तरीके से कर सकते हैं तो standing या फिर sitting जैसे कि आपको requirement लगया बैट की इस exercise को perform कर सकते हैं और घड़े होगे भी success को perform कर सकते हैं तो मैं आपको बता देता हूँ कि इस तरीवी से effective way में इस exercise को perform करना है है hammer curl में भी same ऐसी रहेगा bicep को stick कर देना है bicep बिल्कुल move नहीं होंगे and four arms को दीरे दीरे ऊपर ले जाना है यहाँ पे hold और इसको दीरे दीरे release hole hold और इसको भी आप दो तरीगे से कर सकते या तो इसको आप alternate करें या फिरो फिरो और थे करें जिस तरीगे चाहें तो alternate करेंगे तो इस तरीगे से होगा और अगर both hand करेंगे यहावार्म अरे तो इसरीगे से फ़ेज़ over, previously I am थीक है तो यह यह थी हमारी लॉंग हेड को ट्रेंग करने के लिए चार एक्साइज गाइस बहुत ही अच्छी एक्साइज है अगर आप इनक्साइज को परफॉर्म करेंगे तो लॉंग हेड आपका बहुत अच्छे तरीके से क्रोप करेंगा ठीक है अब चलते हैं दूसरी बाइसेप मसल डैडिस्ट शॉाट हेट अब शॉर्ट एड में जो हमारी पहली एक्सेज लोने वाली है वहोगी स्पाइड कर्ग अब बनीधिक को आप डंबल से भी परफॉर्म कर सकते हैं एंड और और से भी परकां कर सकते हिए तो मैं आपको बता देता हूं इसकी टक्नीक कैसे उत्ती इस तरीके से इसको साही गए में खाने हैं सबसे पहले तो इस तरीके से आपको इंक्लाइन बेंच पर लीन हो जाना है डंबल यहां पर रखने हैं चीक है और जो आपका focus होगा पूरा bicep muscle पर होना चाहिए डंबल यहां पर रखने अब इसको भी आप alternate कर सकते हैं और both hands से कर सकते हैं यहां पर ले जाके hold and release करना है अब एक चीज के दियान रखें जो आपकी bicep muscle यहां पर stick होनी चाहिए आगे या पीछे नहीं होनी चाहिए यहां पर stick कर देनी है bicep muscle आपको hold और दीरे-दीरे release इसको भी hold और दीरे-दीरे release आप both hands भी कर सकते हैं hold and दीरे-दीरे इसको release कर देना है back muscle बिलकुल straight रहेगी सर नीचे नहीं होगा body daily नहीं होगी back muscle बिलकुल straight रहेगी जो back muscle आपके straight रहेगी और पूरा focus guys पूरा focus जो आपको लगाना है अपनी bicep muscle पे लगाना है hold और इसको इस तरीके से release सभी आपके spider curl इसको आप रॉट से भी पपांग कर सकते हैं इस तरीके से bicep muscle को आपको रख रहा है और हमेशे या दिखना जो आपके glutes होंगे इस तरीके से होंगे इस तरीके सी नहीं करना है आपकी जो बैक है बिल्कुत stretch हो निजी है पीछे ताकि पूरा जो concentration आए आपकी bicep muscle पे आप इसको देरे देनीचल ले आने यहां पे hold थोड़ा hold आप देरे देरे इसको उपर लेकर आने इंद यहां पे थोड़ा hold करना है तो जहुआ है तो आपकी फ्रिचर कर हमेशा कोई भी एक्साइज करें इतना जरूरे ध्यान रखें कि स्ट्रेस आपक़ उसी मसल पर पढ़ना चाहिए जिस मसल की आप एक्सराइज कर रहें ठीक है न और जितना slow motion होगा जितना ही आपका slow motion होगा उतना ही आपका muscle mind connection अच्छा रहे ठीक है अब short head की हमारी दो exercise हो चुकी है पहली हमने करी थी spider curl आप spider curl rod से भी कर सकते हैं मैंने आपको dumbbell से करके दिखाया है ठीक है second one exercise हमने करी प्रिक्षर कर एंड थार्ड वन exercise is बारबर वाइड ग्रिप कर नहीं है लेकिन जो हमारी grip होगी थोड़ी सी वाइड होगी ताकि short head हमारा हीट हो जाए अब बारपन में कैसी करना है जैसे आपकी shoulder length यह है मेरी shoulder length यह है मेरी shoulder gripping यह है तो इसको slightly बाहर के side को करना है gripping shoulder से बाहर रहेगी ताकि आपकी short head हिट हो अब इसे दीरे से लियाके उप़र hold and दीरे दीरे इसको नीचे लेकर आपके ऊपर ले जाके hold और दीरे दीरे इसको नीचे लेकर आप ठीक है guys motion बिल्कुल slow होना चाहिए जितना आप हो सके जितना आप से हो सके उतना stress आपकी muscle पर पढ़ना चाहिए hold 3 second max 2 to 3 second hold रखना है 1, 2 and दीरे दीरे इसको नीचे लेकर आप ठीक है उपर ले जाके hold 2 to 3 second 1, 2 and 3 उसके बाद दीरे दीरे तो guys यह थी आपकी बारबर है हमारी last exercise है concentration curl जो की बहुत ही अच्छी exercise है short head muscle के लिए ठीक है तो मैं आपको perform करके दिखा देता हूं कि किस तरीके से आप इसको अच्छे तरीके से perform कर सकते हैं ठीक है तो सबसे पहले तो इस चीज का धियान रखना है कि जो आपका hand रहेगा वो इस तरीके से रहना है ठीक है और tricep muscle को पूरा lean नहीं करना है हलका सा टच करके रखना करना है उपर उठाके यहां पर hold और धीर धीरे release उपर अठाके hold इसको fast नहीं चला नहीं है ठीक है हलका सा इसको टच करके उपर उठाके यहां पर होल्ड और तीरे-धीरे को सेकंट hold करने के बाद release तो गाईस यह थी exercise आपकी short head muscle के लिए तो I hope मैंने आपको bicep की query जो है काफी हद तक clear कर दी हुगी So guys अगर आप यह सारी exercise अच्छे तरीके से perform कर सकते हैं तो आपकी bicep muscle का size एक अच्छे तरीके से grow होगा ठीके guys तो guys thank you for watching this video Please like, subscribe and share this video और bell icon को जरूर दबाएं ताकि मेरी आने वाली videos का आपको पहले से ही पता सब जाएं